हेलो स्टूटेंट्स आम अनुराग आज जो अपन टॉपिक ले रहे हैं वह है को रिलेशन का टॉपिक मेजर सफ को रेशन चैप्टर नुमबर 11 स्माइवन स्टैट्स के लिए तो देखें सेप्टर बिसी के लिए क्या होता कि हम को रिलेशन सीखें गे कोर्लेशन क्या होता है पहले अपन देखें हम यह मानते हैं कि बहुत अच्छा हमारा जो सनलाइट है बहुत अच्छा पड़ा उस सनलाइट के कारण बारिश यानि रेन कितनी होई और उस रेन से हमारी जो फसल है यानि अगरी कल्चर है उस पर क्या फ़रक पड़ा है हम कोर्लेशन देखना चाहते हैं कि जब सनलाइट ज़्यादा पड़ती है गर्मी ज़्यादा पड़ती है समर्के अंदर तो उसे हमारे क्या अगरी कल्चर पर कुल् развит पड़ता है या फिर हम यह कहें कि विराट कोली अगर century मार रहा है तो क्या India win करता है हम इन्दोंने बीट में correlation देखना चाहते है कि विराट कोली ने किते matches में century मारी और उसमें India किते matches में win हुआ तो किसी भी चीज में correlation calculate किया सकता है हम rain का agriculture पे देख सकते है हम विराट कोली की century का winning पे situation देख सकते हैं किसी भी चीज का कि आपने blue color की shirt पहनी थी आपका paper अच्छा हुआ क्या correlation किसी भी चीज पर find out क्या सकता है तो इस chapter में correlation का देखेंगे cause and effect क्या है correlation के types देखेंगे perfect correlation and no correlation है positive है negative है इन सब के charts वर है मैं आपके साथ discuss करूँगा इनके आपके merits क्या है demerits क्या है और multiple correlation क्या है then degrees of correlation कि किते type degrees होती correlation की फिर आप correlation के diagram देखेंगे scatter diagram है various diagrams जो है वो हमने बनाए है यहाँ वो सारे diagram जो है आपके discuss होंगे और plus यहाँ दो writers है एक तो है आपका Carl Pearson इसने काफी सारे formula दिये है assume means से, actual means से वो सब चीजे जो है अपन correlation के लिए calculate करेंगे और एक आपका आएगा spearman spearman ने भी आपके rank difference का method दिया था उसके भी अपन जो numerical हैं वो discuss करेंगे उसमें भी दो topic आएँगे अगर rank common है और एक rank common नहीं है तो इस तरीके से ये भी चीजे जो हैं वो आपकी चलेंगे Carl Pearson के भी काफी सारे आपके formula हैं वो discuss होने वाले हैं हर method के मैंने steps दिया हैं कि actual mean method से आप कैसे calculate करेंगे direct method से कैसे होगा assume mean से आपका कैसे होगा then आपका सभी के merit और demerit आप कहाएंगे rank difference method के बारे में spareman ने क्या कहा इसके merit और demerit कहा है scatter diagram में कौन कौन से diagram आपके discuss होने वाले हैं वो सब चीजे भी scanner चलेगी और सारी formula tables भी आपको इसमें दी गई हैं तो next videos में आप देखेंगे कि बारी बारी से मैंने हर topic को उठाया है उसका numerical question आपको solve करके बताया है और next video में हमने इन notes की एक narration भी जो है वो डाली है जिसको कि आप PDF डाउनलोड कर सकते हो और वो पूरे notes ठोटी कली आपको जो है पूरे समझाऊंगा आप आराम से उनको underline करें important जो भी words है उनको देखें उससे आपका knowledge जो है वो काफी update होगा ओके, thank you Hello students, I am Anurab आज हम correlation का जो topic है उससे discuss कर रहे हैं correlation को हम R से denote करते हैं और correlation में different writers ने अपने method दिये हैं और आज आपन जो सबसे पहले ले रहे हैं वो ले रहे हैं rank difference method rank difference method ठीक है, rank difference method जो है वो writer जो मैं spare man उन्होंने दिया था तो इसको कई लोग spare man method भी कहते हैं spare man method भी कई लोग इसे कहते हैं अब इस method में क्या है, कैसे होगा वो अपन different conditions जो हैं वो देखेंगे सबसे पहले इसमें condition आती है if there is no common value in the series अगर series में कोई common value ना हो common value से यहां मतलब है repeat होना common value से क्या मतलब है repeat होना कि वहाँ repeat नहीं हो रहा है कुछ भी तो उसका अपने question जो है वो लेते हैं उससे अब उनको यह चीज clear होगी तो इसमें आपको x एक data दे रखा है और एक y का data दे रखा है x आपको दे रखा है 15, 25, 16, 32 and 40 यह question है एक column छोड़ देते हैं फिर y है that is 16, 10, 15, 25 and 40 यह आपका दो data आपको दे रखा है x और y का सही है अब हमें question स्टार्ट करना है तो सबसे पहले यह x के तो यह तो marks given है या जो भी given है हम इनको rank देने पड़ेंगे ठीक है यह मुझे इसका क्या देना पड़ेगा rank इसको मैंने नाम दे दिया r1 तो वैसे तो सबसे ज़्यादा जो values को rank 1 दिया जाता है बारकि अगर आप छोटे को भी सबसे number rank दे के करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा मैं सबसे बड़े को rank दे रहाँ तो 40 number 1 number 2 is 32 number 3 पर है 25 number 4 पर है 16 और number 5 पर है 15 यह मैंने ranks दे दी अब मैं y को भी rank दूँँगा इसको मैं नाम देता हूं rank 2 सबसे बड़ा कौन सा है 40 rank 1 next है 25 number 3 है 16 number 4 है 15 and number 5 है 10 यह आपने इनको क्या दे दिये यह आपने इनको ranks दे दिये आप देख रहे हैं कोई भी rank x के अंदर repeat रहा 1,2,3,4,5 कोई rank repeat नहीं हो रहा है और ऐसा यहां भी नहीं हो रहा है इस series में भी repetition नहीं है इस series में भी repetition नहीं है इसका मतलब there is no common value इसी से ही मतलब है when there is no common value अब हमें rank का d निकलना है d का मतलब है difference difference कैसे निकलता है rank 1 minus rank 2 rank 1 में से rank 2 को less कर दीजे 5 में से 3 गया 2 3 में से 5 गया minus 2 4 में से 4 गया 0 2 में से 2 गया 0 1 में से 1 गया 0 यह आपका निकल गया d और d को चेक करने का सबसे बड़ा तरीका है कि sigma d हमेशा 0 आएगा चेक करें minus 2 and plus 2 किता होता है 0 बाकी दो 0 है तो sigma d हमेशा 0 आएगा अब चेक कर सकते हैं उसके बद आपको करना है d का square 2 2 जा 4 minus 2 into minus 2 that is plus का 4 0 0 0 इनका को square नहीं है अब आप sigma d square easily निकल सकते हैं 4 and 4 16 यह sigma d square आपका निकल गया तो यह देखिए if there is no common value in the series में आप table कैसे set करेंगे अब simply आपको formula लगाना है और कुछ में नहीं है तो जब common value नहीं होती है तो correlation calculate करने के लिए लिए लिखते है r r का मतलब correlation और capital r का मतलब rank difference में क्योंकि हम इसे rank difference method से कर रहे है इसलिए इसका formula होता है 1-6 sigma d square that upon n cube minus n यह आपका इसका formula है इस formula को अपन put करते हैं 1-6 sigma d square है कितना यह total correction करना पड़ेगा 4 & 4 8 होता है मैंने गलती से 16 लिख दिया that is 8 तो 6 into sigma d square that is 8 n n का मतलब होता है number of item 1,2,3,4,5 तो यह n होगा है आपके कितने 5 सही है तो n होगया 5 5 का q minus 5 1-8 6 जा 48 5 का q 5,5 जा 25 25,5 जा 125 125 125-5 that is 120 so 1-48 upon 120 that comes 0.4 तो 1 में से 0.4 गया answer आजाएगा 0.6 यह आपका answer है तो correlation आपका आगया कितना 0.6 यह question में तरीका तब है जबकि आपका कोई repetition ना हो अब हम लिखेंगे if there are common values in the series common value का मतलब होई repetition तो यानि अपके क्या है कि repetition होगा repetition होगा कैसे होगा मैं आपको बताता हूँ मानलो x आपको दे रखा है repetition देखना कैसे आएगा 15 25 16 32 40 32 26 32 40 and 44 यह आपकी values है यह question आपको दे रखा है ठीक है x की values आपको दे रखी sir repetition कैसे है देखे 32 एक बार यहां आया यहां आया और यहां आया repetition हो गया 32 इस series में तीन बार repeat हुआ है आचा ऐसे ही sir 40 यहां भी आया और यहां भी आया 40 भी repeat हो रहा है तो जब repeated values होती है तो question करने का जो तरीका है वो थोड़ा सा दूसरा हो जाता है तो अपनको repetition पर ध्यान देना पड़ता है कि repetition का question कैसे होगा तो यह x की value दे रखी है और एक column हम rank के लिए छोड़ देते हैं और अब y की values हैं और y की values कैसे हैं देखें that is 15, 18, 20, 16, 25, 19, 32, 17, 27, 13 इस बार हम देखेंगे कि कोई भी value repeat नहीं होई है तो एक बार मैंने repeat की है और एक बार मैंने repeat नहीं की है ठीक है यह question मैंने बनाया यह question आपके सामने है अब मैं इसको rank देता हूँ इसको नाम मैं देता हूँ rank 1 सबसे बड़ी value 44 है rank number 1 दे दी इसको rank 2 इसको दूँ या इसको दूँ दोनों ही 40 है तो इसका मतलब rank 2 इसको दे दूँ या 2 इसको दूँ तो rank 2 और 3 इन दोनों के बीचे में आनी है तो इसलिए मैं rank 2 और 3 को बाड़ देता हूँ 2 और 3 दोनों को दो जनव में अगर मैं बाड़ दू तो यह कितना हैगा 2.5 तो इसका मतलब मैं इन दोनों को rank दूँगा 2.5 ना 2 इसकी ना 3 इसकी ना 2 इसकी ना 3 इसकी दोनों को बराबर weightage देना था दोनों को मैंने rank दे दिया 2.5 कैसे 2 और 3 दोनों rank को बाड़ दिया तो 2nd rank गई 3rd rank गई अब सीधा 4th आएगे 4th किसको दूँ 4 देनी है 32 को 32 एक दो तीन बार है तो 4th 5th और 6th तीन rank इन तीनों में आनी चीए that's why 4th 5th और 6th इन तीनों rank को तीन जनों में बाड़ दे 4 5 9 6 15 divided by 3 that is 5 तो इन तीनों को इन 5 rank दे देता हूं मैं देखिये 5 5 5 5 yellow जी कौन कौन सी rank गई 4 5 6 6 तक गई अब 7 rank देनी है तो 7 rank किसको दूँ 7 rank दूँ 26 को 8 rank दूँ 25 को 9th rank दू 16 को और 10 rank दू 15 को कुल मिलाके 10 ही जने थे n जो था वो आपका 10 था तो इस तरीके से ranks को बाटा गया ठीक है न ऐसी y, y को rank देते है rank 2 इस बार तो कोई repetition नहीं है तो easily rank दिया जाएगा 32 का 1st है 2nd 27 है 3rd 25 है 4th 20 है 5th 19 है 6th 18 है 7th 17 है 8th 16 है 9th 15 है और 10th 13 है सब में rank अपन नहीं देते है इस बार कोई repetition नहीं हुआ कोई tie नहीं हुआ तो यह rank 1 हो गया यह rank 2 हो गया minus 2 2.5 में से 2 गया 0.5 प्लस का 1 में से 10 गया minus का 9 सही है यह आपका क्या आगया D और D का total हमेशा क्या आएगा 0 आएगा यह बात आप चेक कर सकते है sigma D हमेशा क्या बैटेगा sigma D हमेशा 0 बैटेगा अब D का क्या करते थे D का करते थे square 1 1 जा 1 2 2 जा 4 इनका सब का square करना है 55 जा 25 minus 3 into minus 3 that is plus का 9 0.5 into 0.5 है न minus का है तो यह plus का बन जाएगा 0.25 0 6 का square 36 minus 2 का square plus का 4 0.25 का square 0.5 का square 0.25 और 9 का square minus 9 into minus 9 that is plus का 81 और इन सब का total करोगे तो यह आएगा sigma D square इन सब का total करेंगे तो यह आपका आएगा sigma D square और यह आपका total करने पे 160.5 160.5 इस तरीके से हमने इसमें rank जो है वो दिये अब इसमें formula जो है वो आपका नया लगेगा formula क्या होगा अब वो देखेंगे formula वो ही है r r correlation के लिए or capital rank difference के लिए 1-6 अब क्योंकि repetition है तो नया formula लगेगा bracket में sigma D square अब sigma D square bracket में आ गया plus 1 by 12 m cube minus m फिर अगेन यह upset repeat जित्ती बार होगा 1 by 12 bracket m cube minus m प्लस ऐसी चलता रहेगा जित्ते repetition होगा घर हमारे तो दो ही repetition हुए थे एक 32 का repetition हुआ था एक 40 का इसलिए मैं दूई set बने हैं और then divided by n cube minus n यह आपका formula है अब इसमें values put करते हैं देखिए 1-6 sigma D square sigma D square अपने अभी अभी हो निकाला यह रहा 160.5 160.5 सर यह वाला आपने किसके लिए लिखा और यह वाला पहला मैंने लिखा 40 के लिए दूसरा मैंने लिखा 32 के लिए यही 2 repetition हुए थे तो 1 by 12 40 कित्ती बार आय था 40 आय था 2 बार तो m की जगा जगा 2 2 का cube minus 2 plus 1 by 12 32 कित्ती बार आय था 3 बार तो m की जगा जगा 3 यानि 3 का cube minus 3 bracket close n y 10 that is 10 का cube minus 10 इस तरीके से यह सारी values पूट रही यह 40 के लिए 42 बार आय था इस ते 2 का cube यह 32 के लिए 32 तीन बार आय था इसलिए 3 का cube solve करते हैं 1 minus 6 160.5 plus देखो 2 का cube होता है 8 8 में से 2 गया 6 6 divided by 12 होता है .5 3 का cube होता है 27 27 में से 3 गया 24 24 divided by 12 that is 2 bracket close 10 का cube होता है 1000 1000 minus 10 that is 990 तो मैंने calculation को थोड़ा सा short कर लिया ठीक है 1 minus 6 bracket को पूरा add कर ले that is 163.5 plus 0.5 plus 2 that is 163 that divided by 990 इसको अफसल करोगे that is 1 minus 6 into 163 divided by 990 तो 1 minus इस पूरी calculation को अफसल करोगे तो यह आपका आएगा .987 1 में से .987 जाएगा तो यह आपका पॉइंट 0.01 approximately यह आपका आगया क्या आपका answer तो इस तरीके से जब rank repeat होता है तो formula थोड़ा बड़ा जरूर है लेकिन tough नहीं है आप easily इसे कर सकते हैं सही है clear है आगे चलते हैं